नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से MIMANSA ONLINE ACADEMY में। दोस्तों, भारतीय इतिहास की जो सीरीज चल रही है उसमें जो वीडियोस आ रहे हैं मौर्य काल, शक शासक, हिंद चीन, हिंद यूनानी शासक, उसी क्रम में आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कुषाण वंश। कुषाण वंश के बारे में संपूर्ण जानकारी हम आपको नोट्स के रूप में देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात हम करते हैं कि देवपुत्र की उपाधि धारण करते थे। कुषाण वंश के जो शासक थे वो देवपुत्र की उपाधि धारण करते थे, ये आपको ध्यान रखना है। चीनी ग्रंथों में इन्हें कई शुआंग कहा गया है। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि चीनी ग्रंथों के अनुसार कई शुआंग का संबंध जो है वो कुषाण वंश वंश से है। ये मूल रूप से यूची कबीले के थे। कुषाण जो थे दोस्तों वो मूल रूप से कौन से कबीले से आए हुए थे? यूची कबीले से। ये आपको ध्यान रखना है। दोस्तों चैनल को Subscribe करें और शेयर जरूर करें। चलिए अब अब हम यूची कबीले की बात करते हैं कि ये क्या था। यूची कबीले की पांच शाखाओं में कई शुआंग शाखा, जो कई शुआंग शाखा थी वो सबसे शक्तिशाली थी। तो दोस्तों अगर यूची कबीले की बात करें अगर, तो उनमें सबसे जो शक्तिशाली थी वो थी कई शुआंग शाखा, और इसने कई शाखाओं को नेतृत्व दिया था। ये सबसे शक्तिशाली थी तो सबको इसने नेतृत्व प्रदान किया था। तथा पहली शताब्दी ईसा पूर्व में इन्होंने भारत पर आक्रमण किया। तो ये जो कई शुआंग शाखा है इसी ने अपने भारत पर आक्रमण किया था। और कब किया था दोस्तों? पहली शताब्दी में किया था। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं, आगे अपन बात करें अगर कि आगे क्या हुआ था, तो फिर क्या हुआ था कि इन्होंने शकों को हराकर, कई शुआंग शासकों ने शकों को हराकर अपनी सत्ता स्थापित की, अपनी सत्ता को इसने इन्होंने स्थापित कर दिया। शक वाला जो वीडियो है वो दोस्तों इसके जस्ट पहले वाला वीडियो है, वो आप जरूर देखें। कुजुल कडफिसरन, कुजुल कडफिसरन पहला शासक था जिसे कडफिसस फर्स्ट भी कहते हैं। विम कडफिसस दूसरा शासक था। इसने कुषाण शासकों में सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी किए। अगर दोस्तों ये क्वेश्चन बनता है कि कुषाण शासकों में सबसे पहले सोने के सिक्के किसने जारी किए, तो आपका आंसर होगा विम कडफिसरन। और ये जो था दोस्तों ये शासक, ये एक शिव भक्त था, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इसने महेश्वर की उपाधि धारण की थी। इसने किसकी उपाधि धारण की थी? महेश्वर की उपाधि इसने धारण की थी।
तथा अपने सिक्कों पर शिव, त्रिशूल, नंदी को उत्कीर्ण करवाया था। शिव को उत्कीर्ण करवाया, त्रिशूल को उत्कीर्ण करवाया और नंदी को इसने उत्कीर्ण करवाया। अब बात करते हैं दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट सबसे इम्पोर्टेंट शासक है इसके, इनके शासनकाल में जिसका नाम है Kanishk. 78 एडी, इठहत्तर एडी में राज्याभिषेक हुआ था, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इठहत्तर एडी में इन्होंने एक संवत शुरू किया जिसे कालांतर में शक शासकों ने अपना लिया, वो उसका नामकरण किया शक संवत। तो शक संवत का जो स्टार्टिंग है वो इठहत्तर एडी से माना जाता है और कनिष्क के राज्याभिषेक के समय से ही इसका प्रारंभ माना जाता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं शक संवत की। दोस्तों अपन बात कर रहे हैं तो शक संवत जो है वो अपने वर्तमान में हमारा राष्ट्रीय संवत माना जाता है। हमारा राष्ट्रीय संवत का नाम शक संवत ही है दोस्तों, ठीक है, जो कि सूर्य पर आधारित है, सूर्य देवता पर आधारित संवत है, ये सूर्य पर आधारित है। इसमें दोस्तों नया वर्ष अपने को पता है कि 22 मार्च से शुरू होता है, 22 मार्च नया वर्ष। नेक्स्ट अपन बात करते हैं कनिष्क की दो राजधानियां थी। कनिष्क ने दोस्तों अपने जीवन में दो राजधानियां बनाई। एक थी नंबर वन थी पुरुषपुर, जिसे वर्तमान में हम कहते हैं पेशावर, वर्तमान में पेशावर कहते हैं, जो कि आपको पता ही है कि वो पाकिस्तान में है। और दोस्तों पुरुषपुर से पूर्व इसका नाम था पुष्प कलावती, और पुरुषपुर को ही पहले कहते थे पुष्प कलावती, पुष्प कलावती इसका नाम था। कनिष्क ने अपनी दूसरी राजधानी बनाई थी मथुरा को। किसको बनाई थी? मथुरा को। तो पहली तो हो गई पुरुषपुर और पहली तो हो गई पुष्प कलावती जिसको प्राचीन नाम था, और दूसरी हो गई अपने मथुरा। चलिए आगे बात करते हैं। कनिष्क ने पाटलिपुत्र पर आक्रमण किया, वह इससे विजित किया, इसको जीता था उस कनिष्क ने। कनिष्क को पाटलिपुत्र से तीन चीजें मिली दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तीनों चीजें बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहले इसे मिला था बुद्ध का भिक्षा पात्र, बुद्ध का भिक्षा पात्र मिला था। एक अनोखा कुक्कुट यानी मुर्गा मिला था, और अश्वघोष, अश्वघोष की किताब का नाम है दोस्तों बुद्ध चरित्र, जिसे बुद्ध का विश्वकोश भी कहते हैं। अश्वघोष ने ही सूत्रालंकार भी लिखा, सौदरानंद भी लिखा और शारिपुत्र प्रकरण भी अश्व ये अश्वघोष के द्वारा लिखा गया था। तो चलिए कनिष्क के बारे में और अपन बात करते हैं। कनिष्क ने कश्मीर को जीता था तथा यहाँ कनिष्कपुर नामक नगर की स्थापना करवाई थी। कल्हण की पुस्तक राज तरंगिणी से हमें यह जानकारी प्राप्त होती है। नेक्स्ट बात हम दोस्तों जानकारी के लिए बताना चाहते हैं कि कंधार जो है वो अफगानिस्तान में है वर्तमान, परंतु जो गांधार है वो पाकिस्तान में पड़ता है। तो कंधार और गांधार ये आप ध्यान रखिए।
कनिष्क ने चीन के हान वंश की सेना को पराजित किया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि उसने हान वंश की सेना को पराजित किया था। कनिष्क ने पांचाओं के नेतृत्व में सेना थी और जो पांचाओं के नेतृत्व में जो हान वंश की सेना थी उसको उसने पराजित किया था, ये आपको ध्यान रखना है। कनिष्क का साम्राज्य मध्य एशिया तक फैला हुआ था। कनिष्क का साम्राज्य जो था वो मध्य एशिया तक फैला हुआ था। अतः सिल्क मार्ग पर इसका अधिकार था। अतः यूँ कह सकते हैं कि सिल्क मार्ग पर जो है वो कनिष्क का अधिकार पूर्णतया था। नेक्स्ट अपन बात करते हैं दोस्तों कनिष्क के बारे में ही अपन बात करते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कनिष्क के बारे में। कनिष्क के दरबार में एक चिकित्सक था जिसका नाम था दोस्तों चरक, जिसने पुस्तक लिखी थी, उसका नाम है चरक संहिता। तो ये कनिष्क के दरबार में था चरक। इन्हीं का समकालीन था वो था सुश्रुत, शल्य चिकित्सक था जो कि हमें पता है, सुश्रुत संहिता लिखी थी। पर दोस्तों यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो सुश्रुत था ये कनिष्क के दरबार में नहीं था, ये दरबार में नहीं था, ये इसके काल में था, समकालीन था, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं दोस्तों कि कनिष्क ने किस धर्म को संरक्षण दिया था। तो कनिष्क ने बौद्ध धर्म को संरक्षण दिया था। वह स्वयं बौद्ध धर्म की महायान शाखा का अनुयायी था, वह स्वयं महायान शाखा को मानता था। और दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट बात हम करने वाले हैं कि इसने चौथी बौद्ध संगीति का आयोजन करवाया था, फोर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन इसने करवाया था, जिसके अध्यक्ष बने थे वसुमित्र, उपाध्यक्ष थे अश्वघोष। कश्मीर के कुंडलवन नामक स्थान पर इसने इसका आयोजन करवाया था। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। कनिष्क के काल में गांधार शैली को संरक्षण दिया गया था। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि गांधार शैली को संरक्षण कनिष्क के काल में दिया गया था। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट बात हम करने वाले हैं कि कनिष्क की हत्या उसके सैनिकों ने की थी। राजस्व के देवीय सिद्धांत में विश्वास करते थे ये कनिष्क के जो, ये जो कुषाण वंश के जो राजा थे वो, इसलिए इनको देवपुत्र कहा गया था, इसीलिए इनको हम देवपुत्र कहते हैं। नेक्स्ट अपन बात करते हैं। और दोस्तों जो इन राजाओं की मृत्यु के बाद, इन राजाओं की मृत्यु के बाद उनकी मूर्तियों को मंदिर में स्थापित किया जाता था। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों ये। यद्यपि इस समय मंदिर निर्माण शैली का विकास पूरी तरह से नहीं हुआ था, मंदिर निर्माण शैली का विकास पूरी तरह से नहीं हुआ था। अब दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि इन्होंने प्रांतों में द्वैत शासन की परंपरा शुरू की, जो कि कुषाण वंशियों ने ईरानियों से ग्रहण की थी और वहाँ पर इसको क्षत्र प्रणाली के नाम से भी जाना जाता था। क्षत्र प्रणाली कह सकते हैं इसको। द्वैत शासन आपको पता ही है क्या होता है, एक तरफ केंद्र का और एक तरफ राज्य का, दो तरफ से शासन होना। गांधार कला शैली को कुषाणों का संरक्षण मिला था। गांधार कला शैली को बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि किस शैली को संरक्षण दिया गया था कुषाण वंश के द्वारा, तो वो है गांधार शैली।
कुषाण भारत में सिले हुए कपड़ों की परंपरा लेकर आए। बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जो अपन शेरवानी और जो सलवार सूट पहनते हैं, इसकी परंपरा की शुरुआत जो है वह कुषाण कुषाणों ने की थी, यही लेकर आए थे। जूते पहनने की परंपरा ये भी कुषाण लेकर आए थे। घोड़े के लगाम लगाने की परंपरा ये भी जो है वो कुषाण वंशी लेकर आए थे। घोड़े की लगाम का मतलब है घोड़े की नाल लगाना, ये भी कुषाण वंशी लेकर आए थे। और दोस्तों कालांतर में कुषाण भारतीय समा, समाज में समाहित हो गए और जैसे जैसे समय बीतता गया वैसे वैसे ये भारत के समाज में शामिल हो गए। और कुषाणों को दात्य क्षत्रिय नाम से जाना गया और इनको फिर कहा गया दात्य क्षत्रिय। कुषाणों को बाद में क्या कहा गया? दात्य क्षत्रिय। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा शेयर करें और जुड़े रहें। Thank you very much.